हेलो जी रादे रादे स्वागत है आप सबका मेरे चैनल में तो आज में लेके आई हूँ बहुती बढ़िया रेमेडी बहुती बढ़िया घरेलू नुस्खा जिसे इस्तिमाल करोगे तो आपके हाथ पेर गर्दन फेस पर जो जमा हो रही है मैल गंदगी संटेंसे संटेंसे जो मारा फेस काला पढ़ जाता है या फिर मैल गंदगी जमा हो जाती है तो बहुत जल्दी साफ होके आपकी इसके नहीं जो निखरेगी चमकदार बनेगी और बड़ा ही इजी है से बनाना तो चलो सुरू करते हैं वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना कमेंट करना और मेरी चैनल को सब्सक्राइब करना तो आज की टैम में बहुत ज़्यादा धूल गंदगी जला सा बाहर जाएं घर से तो बहुत जल्दी तो आप इस जो रेमेडी है इसे हपते में दस दिन में एक बार कर लो आपका हाथ पैर है गरदन है हमेशा चमकती रहेगी तो इसके ल के लिखनी की दूर करती और को के काम करति है तो हम लिखे हल्दी आप चमक्र्वा Όङ है पंधी इसके बाद आप स्साइम्पू करना चाहें मैं किसी भी कंपनी का जो आप आप करती हो वो सैंपू डालना तो अम इसमें डालेंगे सैंपू अच्छय से करेंगी इसको मिक्स जो देखो एक फाइन पिष्ट बनके त्यार हो गया है हल्दी है जो गुड़ों से भरफूर है सैम्पू है जो अप लगाओगे इस्तमाल करोगे आपको ले करके अपने हातों पर गर्दन पर फेस पर अच्छे हलके हलके हातों से रफ करना है तक्रीबां 3-4 म्याट तक आपको जादू नजराएगा इस्तमाल करोगे हटे में एक बार तो आपकी चमकदार होगी निखरेगी और साबसुतरी रहेगी सदना तो वीडियो अच्छा रगाओ तो लाइक करना जैनल को सब्सक्राइब करना रादे रादे